करीब 1500 साल पहले भारत में थी एक ऐसी युनिवरसिटी जो आज दुनिया की सबसे पुरानी युनिवरसिटीज में से एक है नालंदा नालंदा शब्द तीन शब्दों से बना है ना प्लस आलम प्लस दा इसका मतलब है एक ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमाना हो वाकई जैसा नाम वैसा का इस युनिवरसिटी में ग्यान का भंडार था यहां सिर्फ धार में ग्रंथी नहीं बलकि लिट्रिचर, फियॉलिजी, लॉचिक, मेडिसिक और फिलोसिफी जैसे कई सब्चेक्ट्स पढ़ाय जा दे थे और तो और हर सब्चेक्ट का भर पूर ग् लेकिन नालंदा ने कई बार हमलों की मार को भी जेला, आखिरकार बारहवी शतावदी में एक हमले में बख्तियार खिलजी ने नालंदा को जला दिया, और माना जाता है कि इसकी लाइबरी तीन महीने तक जलती रही, और ग्यान का वो खसाना जो संभाल का रखा गया था, दुए में खो गया, उस वक्त जब नालंदा कई बुलंदियों को छू रही थी, वो एक महा विहार यानि विशाल बौध्ध मठ का हिस्सा थी, जिसके खंड़हर आज भी 57 एकर में फैली इस साइप में नज़र आते है, कुछ रिकॉर्द्स के मुताबिक नालंदा दरसल आ जाम के बगीचे पर बनी थी, जिसे 500 व्यापारियों ने गौतम बुद्ध को तुफ़े में दिया, पर आखियालोजी के हिसाब से नालंदा को 5th century BC में गुप्तकाल में बनाया गया था, उसके बाद गुप्तकाल में इस जगर का और डिवेलप्मेंट हुआ, और ये एक व स्ट्यूडिन्स कौन थे, चाइनीज ट्रावला यूंग सांड जैसे कई लोग जो दुनिया भर से यहां खीचे चले आते थे, यहां पर पूरे विश्व से, चीन से, म्यानमार से, श्री लंका से, अनेक प्रांतों के लोग इस जगा पर शिक्षा ग्रहंट करने के लिए आ नालंदा जैसी उनिवर्सिटी इस बात का सुबूत है, कि भारत का ग्यान सदियों से दुनिया को रौशन कर जहा है, हम उमीद करते हैं, कि वाक्त एक बार फिर करवट लेगा, और वेहतरीन एजुकेशन की तलाश करता हर इंसान कहेगा, इटाबंस ओनली इन इंडिया.